आपका स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे डेंडर प्रिवेंट हेर फॉल और हेर री ग्रोथ के बारे में आए जानते हैं दोस्तों ऐसे इंग्रिडेंट्स के बारे में जो बहतरीन काम करता है इच्छा इसका वर्क है आए जानते हैं इसके कंपोजिशन क्या क्या है कैसे मिलगे बना है और इसका वर्क कैसे है और ये जनवरी 2017 का बना हुआ है जनवरी 2020 तक जाएगा दोस्तों पोड़क्ट को दोस्तों कंटिनीव मसाज करना पड़ता है तब जाके इसका रजेल्ट आता है और इसमें फे फ्रॉम केमिकल नो कलर्स नो एड्ट एक्टिब इंग्रिडेंट्स आए जानते हैं दोस्तों इसका एक्टिब इंग्रिडेंट्स क्या है आउला, यूनियन, गार्लिक, हस, कलोंजी, लीव, कोड, कोडी, लेवर, बाम्बू, लीव, कृष्णा, तुलसी, नन्नारी, ओलिव आयल, अल्मोंड्स आयल, जिंजली, ओली, कोकोनट आयल और मस्टर्ड आयल से ये मिलके इसका वर्क है दोस्तों और ये काफी अच्छे तरीके से काम करता है दोस्तों इसका कैसे इस्तिमाल करेंगे दोस्तों, पहले इस बोटल को पुरा हिला लें क्योंकि इसमें बहुत सरे जड़ी-बुठी मिलके बना हुआ है और मिलाने के बाद अपने सर को बालों की जड़ केता तो पूरी लगाएं और इसे मालिस करें और मालिस करके 15-20 मिनट ज़्याद से ज़्यादा जैसे ही मालिस करेंगे यह आपके जड़ में जाके पहुंचेगा दोस्तो और उसी के हिसाब से आपके डेंटरफ खतम होता है दोस्तो हेर फाल रुख जाता है और री हेर करेंदरर भिख था बहुतो है है दोस्तो पर बहुत में ईबलेबल है हासिल इस बोटल में से फ़्टा से निकाल कर कातोरे में ले लेकर सब्सक्राइबना होने जढ़ने से आपको बालो के जढ़ने को काफी नुक्सान पूंचाने में मदद मीलेगी, ऐसे समय के लिए अपनी उंगलियों के साथ बालो को टानिक और मालिश के रूप में अपने सारे सिर के उपर इसे लागू करें, पिक बहुत सारे एलिमेंट्स है, एलिमेंट्स से मिलक बना हुआ है जैसे आप देख रहे हैं आमला, यूनियन, गार्लिक, खस, कलोंजी यह बहुत सारे elements इसमें डाले हैं मिल के बना हुआ है कलोंजी, कलोंजी आयल, ब्लेक सीट्स, इस एक्स्टरमेली इसके अलावा इसमें बहुत सारे ingredients है, इसका अलग अलग वर्क है, जिसमें बहुत सारे elements को मिला के इसमें बनाया गया है